राधे राधे बच्चों, UVR Classes में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं class12th का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक म्यूटेशन का पार्ट है जीन उत्परिवर्तन या Gene Mutation इसको कहते हैं। तो Gene Mutation की अगर परिभाषा की बात करें तो किसी जीन या डीएनए के स्ट्रक्चर में, संरचना में जो परिवर्तन होता है उसे कहते हैं जीन उत्परिवर्तन। अर्थात जीन की संख्या या संरचना में जो परिवर्तन दिखाई देता है उसकी वजह से जो लक्षणों में, अनुवांशिक लक्षणों में परिवर्तन होता है किसी जीव के, वो जीन उत्परिवर्तन होता है। उत्परिवर्तन की खोज ह्यूगो डी व्रीज नामक वैज्ञानिक ने किया था। तो इस जीन उत्परिवर्तन का तीन प्रकार है, एक प्रतिस्थापन है, एक विलोपन है, एक है निवेशन। प्रतिस्थापन का मतलब किसी का स्थान को बदल देना, उसको एक स्थान से दूसरे स्थान पे पहुंचा देना या स्थापित कर देना, उसको कहते हैं प्रतिस्थापन। वो यानी जीन या डीएनए का कोई सेगमेंट, कोई घटक वो स्थापित हो जाए, दूसरे स्थान पे पहुंच जाए तो वो प्रतिस्थापन होगा। तो उसके कारण कुछ नया लक्षण दिखाई देगा, क्योंकि आपको पता है एक जीन एक लक्षण को प्रदर्शित करता है, डीएनए होगा तो उसमें कई सारे लक्षण हो सकते हैं। तो वो अगर उसके संरचना में परिवर्तन हुआ, प्रतिस्थापन हुआ उसके घटक का, तो वो लक्षण बदल जाएगा। अगर विलोपन होगा, विलोपन का मतलब वो खंड, वो भाग ही डीएनए या जीन का विलुप्त हो जाए, मीन्स डिलीट हो जाए, तो वो कहलाएगा विलोपन। तो उस अगर मान लीजिए कोई सेगमेंट है, उसमें से ए बी सी डी और डी गायब हो गया, तो ए बी सी का ही लक्षण प्रदर्शित होगा, डी वाले पार्ट का लक्षण नहीं दिखाई देगा। तो निवेशन, निवेशन का मतलब होता है, मान लीजिए कोई सेगमेंट डीएनए या जीन है, उसमें ए बी सी डी है, उसमें एक आपका ई ऐड हो जाए तो उसको कहेंगे निवेशन। मीन्स इसको बाहर से आपने इसमें निवेश करा दिया, इंसर्ट करा दिया, तो वो आपका निवेशन कहलाएगा। तो इससे भी लक्षण में परिवर्तन आ जाएगा। तो ये भी म्यूटेशन का एक प्रकार है, लेकिन Gene Mutation का प्रकार है, अर्थात जीन के कारण इसमें परिवर्तन दिखाई देंगे। तो कुछ जीन उत्परिवर्तन के और प्रकार हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक है point mutation, बिंदु उत्परिवर्तन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार पूछा गया है, हंड्रेड परसेंट आने वाला है बोर्ड एग्जाम में आपके 2024 के बोर्ड में। और एक है फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन या फ्रेम शिफ्ट उत्परिवर्तन। इसमें क्या होता है, जो बिंदु उत्परिवर्तन है, कोई एक जीन होगा, क्या होगा, कोई जीन होगा, उस एक जीन में नाइट्रोजन क्षार नाइट्रोजन जो क्षार है, आपको पता है चार प्रकार के नाइट्रोजन क्षार, एडेनिन, थायमीन, गुआनिन, साइटोसिन। वैसे प्यूरिन, पिरिमिडिन दो ही है, लेकिन उन दोनों के दो दो जो प्रकार हैं वो पाए जाते हैं डीएनए में या आरएनए में कह सकते हो। तो आरएनए डीएनए का ही पार्ट जीन है, तो उसमें एक जीन में जो नाइट्रोजन क्षार है उस नाइट्रोजन क्षार का क्या होगा, या तो प्रतिस्थापन हो जाए या विलोपन हो जाए या निवेशन हो जाए, तो वो आपका कहलाएगा क्या, बिंदु उत्परिवर्तन। अर्थात एकल जीन में जो नाइट्रोजन क्षारक है उस नाइट्रोजन क्षारक का प्रतिस्थापन या विलोपन या निवेशन हो जाए तो उसको बोलेंगे बिंदु उत्परिवर्तन। पॉइंट मतलब एक ही स्थान पे ऐसा हो। लेकिन फ्रेम शिफ्ट का मतलब क्या है, फ्रेम शिफ्ट उत्परिवर्तन, ये आपका जो ये, ये तो एक जीन में था, अब ये आपके एक न्यूक्लियोटाइड, एक जीन, एक जीन के एक न्यूक्लियोटाइड में, एक न्यूक्लियोटाइड में, एक जीन के एक न्यूक्लियोटाइड में नाइट्रोजन क्षार के प्रतिस्थापन, विलोपन या निवेशन को कहते हैं फ्रेम शिफ्ट। थोड़ा सा अंतर है, इसमें एक जीन में नाइट्रोजन क्षार का प्रतिस्थापन, विलोपन या निवेशन होगा तो कहलाएगा बिंदु उत्परिवर्तन। लेकिन एक जीन के एक न्यूक्लियोटाइड में, एक जीन में एक से अधिक न्यूक्लियोटाइड होंगे और न्यूक्लियोटाइड में आपको पता होना चाहिए, न्यूक्लियोटाइड में आपको पता होना चाहिए बेटा पेंटोज शुगर होता है, फास्फेट ग्रुप होता है, प्लस नाइट्रोजन बेस होता है। अर्थात जो न्यूक्लिक अम्ल या डीएनए आरएनए का जो घटक है उस कंपोनेंट में आपको तीन घटक पढ़ाए गए होंगे, एक पेंटोज शर्करा, फास्फेट समूह, नाइट्रोजन क्षार। तो ये तीनों मिलते हैं तो बनता है न्यूक्लियोटाइड। अगर पेंटोज शुगर और नाइट्रोजन बेस, नाइट्रोजन क्षार होता है तो उसको न्यूक्लियोसाइड बोलते हैं, लेकिन जब तीनों घटक रहते हैं तो उसको न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। तो इस तरह से ढेर सारे न्यूक्लियोटाइड से आपका डीएनए बना होता है, इसीलिए उसको पॉलीन्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। तो ये इसके केवल अगर एक पेंटोज शुगर है, पेंटोज शर्करा है, एक फास्फेट समूह है, एक नाइट्रोजन बेस है तो उसको बोलेंगे एक न्यूक्लियोटाइड। तो इसी एक न्यूक्लियोटाइड के नाइट्रोजन बेस, नाइट्रोजन क्षार में परिवर्तन जब होगा, प्रतिस्थापन, विलोपन या निवेशन, तो वो कहलाएगा फ्रेम शिफ्ट। एक जीन के नाइट्रोजन में परिवर्तन, नाइट्रोजन क्षार में बिंदु परिवर्तन, लेकिन एक जीन के न्यूक्लियोटाइड में नाइट्रोजन क्षार का परिवर्तन, इन तीनों में से कोई प्रतिस्थापन या विलोपन निवेशन, वो कहलाएगा फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप पढ़ लीजिए, इसको लिख लीजिए, क्योंकि एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आने वाला है।